आजकल गरीब का गुजारा नहीं है। जेकरे पास पैसा है वही के भैंसा है। दस साल से थाना कचहरी के चक्कर लगाए लगाए के हम थक गए हैं। और साहब लोग हैं, कहते हैं कल आना, परसों आना, अगले हफ़्ते आना। कहते हैं काम हो जाएगा। आई हमारा पड़ोसी जो है, हमारी ज़मीन पर कुंडली मार के बैठा है। साहब लोग को पैसा खिला दिया है तो फुलाए सब बैठे हैं। लेकिन हमारा भी नाम छोटे लाल है, अपना हिस्सा हम ले के रहेंगे, अंतिम सांस तक लड़ाई लड़ेंगे।
अरे छोटे लाल,
अरे पंडित महाराज पालागी।
अरे खुश रहो खुश रहो। कौन भाई तुम्हारा हिस्सा ले लिया है?
अरे पंडित महाराज, वो हमारा भाई रमेश जो है, वो तो आप जानते हैं।
हाँ हाँ।
अरे मनरेगा में हम फौड़ा चलाए के, मजदूरी कई के, पैसा कमाए के, उनका पढ़ाए लिखाए, सोचे एक दिन हमरा सहारा बनेगा। लेकिन आज देखो हमारी ज़मीन हथिया लिया है, हिस्सा देने के नाम ही नहीं ले रहा है।
अरे तो चिंता काहे करते हो छोटे लाल, कोर्ट कचहरी में जाओ, एकरे खिलाफ करो केस, ये दौड़ता हुआ हिस्सा देगा तुम्हारा।
कोर्ट कचहरी ससुरा वहाँ घूसखोर बैठे हैं। अई हमारा भाई रमेश सबका पैसा खिलाए दिया है, साहब लोग हमारी फैलिया दबाए के बैठे हैं।
अरे तो छोटे लाल, ये अफसर बाबू के खिलाफ शिकायत लेकर डीएम साहब के पास जाओ, देखो कैसे काम नहीं होता है।
अरे पंडित जी, डीएम साहब के पास हम दो बार गए थे। डीएम साहब ने कहा कि हम तहसीलदार साहब को लिख दे रहे हैं और तुम जाओ, काम हो जाएगा। लेकिन यहाँ तहसील में आए तो फिर वही डाक के तीन पात, काम ही नहीं हो रहा है।
अरे तो छोटे लाल एक काम करो, तुम पूजा चढ़ा दो इन अफसरों को, बाबू लोग को घूस दे दो, तुम्हारा भी काम हो जाएगा।
अरे पंडित जी, आप तो जानत हो कि गाय भैंस का दूध बेच के किसी तरह से हम घर का खर्चा चलावत हैं, तो पूजा कहाँ से चढ़ा देंगे?
बात तो ठीक कह रहे हैं छोटे लाल, अब ऐसे में आपका हिस्सा कैसे मिलेगा?
पंडित जी, हम थाना कचहरी के चक्कर लगाए लगाए के थक गए हैं। अब आप ही कोनो उपाय बताओ कि हमारा हिस्सा हमका मिल जाए बस।
अरे छोटे लाल, आइडिया तो मेरे पास है, लेकिन उसके लिए तुमको एक बड़ा काम करना पड़ेगा।
बड़ा काम?
हाँ, बड़ा काम करना पड़ेगा, तुम कर पाओगे?
अरे काहे नहीं करेंगे, हमका हमारा हिस्सा के लिए हमारा जान भी देना पड़े तो हम दे देंगे।
अरे छोटे लाल, तुमको अपनी जान नहीं देनी है, तुमको तो किसी की जान लेनी है।
जान लेनी है? लेकिन किसकी?
अरे वही जो तुम्हारा भाई है, रमेश।
रमेश की?
हाँ, उसकी जान लेनी है, उसका मर्डर कर दो, खून कर दो भाई का।
क्या कह रहे हैं पंडित जी, भाई का खून कर दूं?
हाँ, अरे जब तुम खून करोगे तो पूरा इलाके में हंगामा हो जाएगा। समझ गए कि खून हो गया, खून हो गया। अब इसमें पूरा प्रशासन भाग कर आएगा। अब इस खून की खबर मुख्यमंत्री तक जाएगी। अब वो भी जो है अधिकारी, डीएम सबको फोन करवाएंगे कि भाई मैटर क्या हो गया, मैटर क्या हो गया। अब प्रशासन पूरा आएगा, ये मैटर देखेगा तो पता चलेगा जमीन के लिए ये मर्डर हुआ है। अब इसके चलते तुम्हारे जमीन का सारा कागज बाहर आ जाएगा। तहसीलदार, मजिस्ट्रेट, लेखपाल सारे आकर के तुम्हारी जमीन का सर्वे करेंगे। सारे अफसर लोग मिलकर पूरा मैटर देखेंगे और देखते ही देखते तुम्हारे zamin ka bantwara हो जाएगा। छोटे लाल, आखिर थाना कचहरी का कब तक चक्कर लगाओगे? अरे मैं तो कहता हूँ इस थाना कचहरी के चक्कर में तुम्हारी जिंदगी खत्म हो जाएगी, तुम मर जाओगे, लेकिन जमीन तुम्हारे हाथ नहीं आएगी। इसलिए मैं कह रहा हूँ ये काम कर डालो, अपने भाई रमेश का मर्डर, खून कर दो।
आप ठीक कहते हो पंडित जी, अब तक जो परिवार में नहीं हुआ अब वही होगा।